जब भी हमारे घर में कोई सब्जी नहीं रहती है तो अक्सर हम बेसन की कढ़ी या फिर besan ki sabji बनाते हैं। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बेसन की बहुत ही मज़ेदार सब्जी, जिसे आप besan ki katli भी बोल सकते हैं और इसे बनाना बहुत आसान है। बहुत ही कम मेहनत और कम सामान में एकदम स्पेशल सब्जी कैसे बनाते हैं वो आप देखेंगे इस वीडियो में।
तो चलिए आज की बहुत ही आसान और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
बेसन की बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि बेसन का एक घोल बनाएंगे। तो उसके लिए 1 cup बेसन ले लें, उसमें डाल दें एक छोटी चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और इसके साथ आधी छोटी चम्मच Garam masala और स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो जो मसाले हम सब्जियों में डालते हैं ना वो सारे इसमें हमको ऐड कर देना है। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही मसाले और नमक अच्छे से मिक्स हो जाएंगे हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के इसका एक घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे ना पानी आप आराम से यानी बिंदास होकर डालिए, कोई पानी का लिमिटेशन नहीं है क्योंकि हमें बहुत पतला घोल बनाना है। तो यहाँ पे पहले 1 cup पानी डाला मैंने, वापस 1 cup डालेंगे। पानी बस पहले थोड़ा कम डालना है ताकि ये जो बैटर है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए, मतलब इसमें लम्स नहीं रहे। और इसके बाद पानी आप जी भर के डालिए, जी भर के नहीं 3 cup डालना है, यानी 1 cup बेसन के लिए 3 cup पानी का इस्तेमाल करें। और पानी डालने के बाद इसे अच्छे से ऐसे मिला दें। तो अभी तक मैंने 2 cup पानी डाला था, इसे मिक्स किया, वापस 1 cup पानी डाल देंगे। हमें बेसन का ना पतला घोल बनाना है और उसे पकाना है। तो पकाना कैसा है वो भी बहुत ही सिंपल है, कोई इसमें ट्रिक नहीं है। बहुत लोगों को ये सब्ज़ी बहुत ट्रिकी लगती है कि ये कैसे बनेगी, मतलब कतली कैसे बनेगा, उसमें अगर गड़बड़ हो गया तो कोई गड़बड़ नहीं होगा। 1 cup बेसन ले, 3 cup पानी ले और मसाला डाल के इसका ऐसे घोल बना ले पतला। और इसके बाद हम इसे पकाएंगे। तो उसके लिए एक पैन में 2 चम्मच तेल गरम करेंगे और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा हींग। हींग को अच्छे से पका लें। जैसे ही हींग पक जाएगा हम इसमें ये बेसन का घोल डाल देंगे। ये देखिए, कोई मसाला या जीरा वगैरह नहीं डालना है, मसाला हमने पहले ही बेसन में डाला है। तो बस ये घोल ऐसे डाल दें और इसके बाद इसे ऐसे चलाते रहें। ध्यान रहे बेसन जो है वो तुरंत ही गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा, तो आपको इसे छोड़ना नहीं है, आपको इसे लगातार चलाते रहना है। और बेसन को कब तक पकाना है, जब तक कि बेसन जो है वो खुद से पैन से अलग नहीं होने लगे, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। इस पूरे प्रोसेस में आपको 5 से 7 मिनट लगेंगे ऐसे बेसन को पकाते हुए। धीमी आंच पे नहीं पकाएं, लो मीडियम फ्लेम पे पकाएं। धीमी आंच पे बहुत ज़्यादा समय लगेगा और हाई फ्लेम पे ये तुरंत ठीक होने लगेगा। तो बेसन को हमें अच्छे से पका लेना है ना, तो गैस का फ्लेम लो मीडियम रखना है। और यहाँ पे बेसन जो है वो पैन से खुद से ही अलग होने लगा है, ये देखिए, है ना। तो बस यहीं पे हमें गैस को बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद हमें क्या करना है कि एक थाली को तेल से ग्रीस कर लेना है और उसके बाद इस मिक्सचर को स्प्रेड कर देना है। तो यहाँ पे ये तेल लगा लिया मैंने। मिक्सचर हमारा अच्छे से पक गया है। आप चाहिए ना तो टेस्ट करके भी देख सकते हैं, टेस्ट भी एकदम अच्छा ही लगता है, जैसे वो खांडवी खाते हैं ना वैसे ही इसका टेस्ट आता है। तो यहाँ पे इस मिक्सचर को हम इस थाली पे डाल देंगे और इसके बाद इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये प्रोसेस आपको फटाफट करना होगा क्योंकि कतली जो है ना वो तुरंत ही जमने लगेगी। तो इसे चम्मच से ऐसे स्प्रेड कर दे। आप चाहिए ना तो चम्मच के पीछे थोड़ा सा पानी लगा के उसके बाद इसे ऐसे स्प्रेड कर सकते हैं।
अब हम इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। 15-20 मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है, बेसन जो है वो तुरंत ही जम जाता है। तो जब हम खांडवी बनाते हैं तो सेम प्रोसेस से बनाते हैं, बस उसमें बटर मिल्क का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे आपको ऐसा नहीं करना है। तो यहाँ पे लास्ट में मैंने थोड़ा सा हाथों पे पानी लगा लिया और इसे ऐसे ऊपर की लेयर को हम स्मूथ कर देंगे। अब हम इसे छोड़ देंगे पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट में ये ठंडा हो जाएगा और ये देखिए अच्छे से सेट हो गया है, ये देख सकते हैं ना आप। तब हम इसके पीसेस कर लेंगे। ये देखिए तो एकदम सही से एकदम जैसा रोटी चपाती बनता है ना वैसा बन गया है। तो यहाँ पे इसे नाइफ से कट कर ले कतली के शेप में। आप चाहिए तो इसे स्क्वायर या अपनी मर्जी के हिसाब से काट सकते हैं और अगर आपको पतला बनाना है तो आप इसे और भी पतला स्प्रेड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे कट कर लेती हूँ। आप ना इस बेसन की कतली को ऐसे भी खा सकते हो, बहुत ही अमेजिंग लगता है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप इसे सब्जी में ही डालें। और ये हमारी बेसन की कतली जो है वो बन के तैयार है। ये आपने देखा बनाना कितना आसान है, सेम खांडवी का ही टेस्ट आएगा। तो आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं, ऐसे चटनी के साथ। तो यहाँ पे हमारी बेसन की कतली बन के तैयार है। अब हम एक curry बनाएंगे और curry में इस कतली को डाल देंगे। तो curry बनाने के लिए सेम पैन में मैंने तेल गरम किया है। तेल के गरम होते ही हम इसमें डाल देंगे जीरा और इसके साथ एक तेज़पत्ता डाल दें। तो यहाँ पे ये तेज़पत्ता डाला मैंने, दोनों को थोड़ा सा भून ले। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज का पेस्ट। तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने पीस लिया है मिक्सर में। आप चाहिए तो प्याज को बारीक काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस सब्जी में ना मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पेस्ट बनाएं, क्योंकि सब्जी का जो curry है ना वो उसका टेक्सचर बहुत बढ़िया आएगा। प्याज को हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट वापस। हमने अदरक लहसुन का पेस्ट बेसन में भी डाला है, तो यहाँ पे क्वांटिटी आधा रखेंगे। मिला दें इसे। जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा, ये देखिए प्याज और लहसुन अदरक को हमने भून लिया है, तब हम क्या करेंगे ना इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पे दो बड़े टमाटर को मैंने मिक्सर में पीस लिया है, इसका पेस्ट डाल दें। यहाँ पे ना प्याज और टमाटर को मैं अलग पीस के इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि प्याज का जो पकने का समय होता है वो ज़्यादा होता है और टमाटर का कम। आप चाहिए अगर आपको शॉर्टकट तरीका अपनाना है तो आप तीनों को यानी अदरक लहसुन प्याज टमाटर को एक साथ भी मिक्सर में पीस सकते हैं। तो यहाँ पे इसे मैंने मिला दिया है। जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो मसाले हमको सारे ही डालने जो हमने बेसन में डाला। आधी छोटी चम्मच हल्दी डाला मैंने, दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर डाल देंगे। मिला दें इन सबको। जैसे ही मसाला जो है वो प्याज टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। तो यहाँ पे इसे मैंने मिक्स किया, पैन को कवर किया और पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे, इसे एक बार मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दही। तो दही डालने के पहले ना मैं हमेशा गैस को बंद कर देती हूँ ताकि दही जो है वो फट नहीं जाए। लेकिन अगर आप ऐसे मसालों में डालते हैं तो आप दही बिना गैस बंद किए भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे गैस को बंद किया मैंने, मसाले को थोड़ा ठंडा हो जाने दें। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे दही। ऐसा करने से कभी भी दही जो है वो फटती नहीं है। नॉर्मली कढ़ी वगैरह में देखते हैं ना, कभी-कभी दही फट जाती है, या आलू की सब्ज़ी बनाते हैं दही वाली तो उसमें भी दही फट जाती है। तो उससे अवॉइड करने के लिए आप क्या करें, हमेशा गैस को बंद कर दें, उसके बाद दही को ऐड करें।
तो यहाँ पे दही जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम पैन को कवर कर देंगे और वापस इसे सात से आठ मिनट तक धीमी आंच पे पकने देंगे। तब हमारा मसाला जो है वो एकदम परफेक्ट भुनेगा। तो यहाँ पे पहले गैस को ऑन कर दें और उसके बाद मिक्स करके और अब हम पैन को कवर कर देंगे और धीमी आंच पे सात से आठ मिनट तक पकने देंगे। मसाला जितना ज़्यादा भुनेगा सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे आठ मिनट हो चुके हैं और ये हमारा मसाला जो है वो अच्छे से भुन गया है। ये आप देख सकते हैं मसालों के साइड से तेल दिखने लगा है, मतलब मसाला हमारा पक गया है। तो अब हम यहाँ पे डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे इतनी सब्ज़ी के लिए मैं ढाई कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। पानी डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। तो ध्यान रहे नमक हमने बेसन में भी डाला है तो नमक का इस्तेमाल यहाँ पे आपको कम करना है। मिला दें इसे अच्छे से। जैसे ही पानी अच्छे से मिक्स हो जाएगा पैन को कवर कर देंगे और इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही करी अच्छे से उबल जाएगी, ये देखिए मैंने दो मिनट इसे मीडियम फ्लेम पे उबाल लिया है। तब हम इस करी में डाल देंगे बेसन की कतली जो हमने बना के रखी है। और कतली डालने के बाद हमें इसे पाँच मिनट धीमी आंच पे पकाना है। कतली को हमने पहले ही भून के अच्छे से पका लिया है तो यहाँ पे आपको ज़्यादा समय इसे नहीं पकाना है। और यहाँ पे ये बेसन की कतली डालने के बाद इसे हम एक बार हल्के हाथों मिक्स करेंगे। पैन को कवर कर दे और धीमी आंच पे घड़ी देख के पाँच मिनट पकाएं, उससे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसे ओवर कुक कर देंगे तो बेसन जो है वो फूलने लगेगा और फिर वो सब्ज़ी जो है वो सब्ज़ी कम हलवा ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार है। ये देखिए, है ना, कितना बढ़िया दिख रहा है। तो बस और कुछ भी नहीं करना है। अगर आपको धनिया पत्ता पसंद है तो धनिया पत्ता डालें, कसूरी मेथी पसंद है तो कसूरी मेथी डालें। धनिया पत्ता का टेस्ट इसमें ज़्यादा अच्छा आता है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसमें धनिया पत्ता डालें और इसे ऐसे मिला के गैस को बंद कर देंगे। तो ये हमारी सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार है। ये आप देख सकते हैं दिखने में कितना अमेजिंग लग रहा है। तो बस गैस को बंद करें और फटाफट आप इसे सर्व करें। तब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लिया। ये सब्ज़ी खुद में स्पेशल है, ज़्यादा मेहनत नहीं है, ज़्यादा सामान नहीं चाहिए। जो घर पे मसाले और बेसन पड़े रहते हैं उसी से बना सकते हैं और ये सब्ज़ी बहुत ही स्पेशल लगती है। ऐसा यकीन मानिए जब आप किसी को खिलाएंगे ना तो ऐसा लगेगा कि आपने उसके लिए बहुत मेहनत की है, जबकि इसमें मेहनत बहुत ही कम है। प्याज टमाटर सब मिक्सर में एक बार पीसिए और इसके बाद ऐसे बेसन को ऐसे स्टीम करके या फिर ऐसे पका के और आप इसकी कतली बना सकते हैं। तो है ना आसान बनाना। तो आप इस बेसन की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये सब्ज़ी आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।